तो दोस्तों, आज डिस्कस करते हैं टेलीकम्युनिकेशन साइट इक्विपमेंट के बारे में। एक टावर और एक सेल साइट, उस पर कौन कौन सा इक्विपमेंट लगा होता है और उसका क्या फंक्शन होता है, इस वीडियो में आप पूरा देखेंगे। वीडियो को स्किप मत कीजिएगा और इससे आपको बहुत अच्छा नॉलेज मिलेगा और आप ये इंटरव्यू के लिए बेस्ट कंटेंट है जो मैं अपलोड करने जा रहा हूँ। तो चलते हैं सीरीज़ की तरफ, जिसमें वन बाय वन सारे पार्ट्स जो है हम स्टार्ट करेंगे। तो पहला है BTS base transceiver station, जिसका काम होता है ट्रांसमिट और रिसीव करना सिग्नल को। और इसी BTS के अंदर एक दूसरा पार्ट होता है BBU, जो ये बेस बैंड फ्रीक्वेंसीज़ पर वर्क करके हमारे सिग्नल को ट्रांसमिट और रिसीव करता है। और थर्ड वन हमारे पास होता है रेडियो रिमोट यूनिट, जिसको हम कहते हैं RRU। RRU का फंक्शन होता है कि ये कनेक्टिविटी देता है आपको BBU और आर आर BBU और एंटीना के साथ, ताकि जो आपका सिग्नल जनरेट हुआ है वो इससे ट्रांसमिट और रिसीव करवाया जा सके। जैसे एक बेस बैंड यूनिट होता है, ये मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगा, तो उसके साथ RRU और एंटीना की कनेक्टिविटी होती है। एंटीना कौन सा होता है? RF antenna. नेक्स्ट होता है हमारे पास Microwave antenna, जो आप टावर पे एक डिश लगी देखते हैं उसको आप Microwave antenna कहते हैं। उसके बाद हमारे पास आता है पावर रेक्टिफायर और पावर मॉड्यूल्स, जिसका मकसद होता है कि डीसी पावर देना। और ये देखें, ये हमारे पास BBU है और इस बेस बैंड यूनिट में आप देखें ये ट्रांसपोर्ट करता है बेस बैंड फ्रीक्वेंसीज़ को। रेडियो रिमोट यूनिट के साथ इसकी कनेक्टिविटी होती है और इसके साथ Optical fibre होती है। मेनली BBU में आपको दो तरह के कार्ड मिलेंगे। एक उसका कैपेसिटी कार्ड होता है जो कि किसी टेक्नोलॉजी को सपोर्ट करता है, जैसे कि two G, three G, four G या फाइव जी। तो और दूसरा हमारे पास जो होता है वो कंट्रोल कार्ड होता है, जिसके थ्रू आप अपने सिस्टम को लॉगिन करते हैं और चेक करते हैं कि आपकी साइट पे इस टाइम कोई क्रिटिकल अलार्म तो नहीं है और आपको किसी ट्रबल शूटिंग की ज़रूरत हो, अगर कोई फॉल्ट आया हो तो वो आप इस कंट्रोल कार्ड से देखते हैं, जिसको आप कहते हैं UMPT कार्ड। लेकिन जो टेक्नोलॉजीज़ जो इंटरफेस प्रोवाइड कर रही हैं, जिससे फाइबर ऑप्टिक्स आपकी कनेक्ट है रेडियो रिमोट यूनिट के साथ, उसको हम कहते हैं कि वो कैपेसिटी कार्ड है और वो usually U double B P, G three B और इसके अलावा W double B P card होता है और U double B P D six D two भी इसके वर्जन्स हैं। अब इसके नीचे आप देख रहे हैं कि एक रेक्टिफायर मॉड्यूल है और रेक्टिफायर लगा हुआ है और इसमें रेक्टिफायर मॉड्यूल्स लगे होते हैं, साथ में सर्किट ब्रेकर्स होते हैं। इसका काम होता है कि ये BBU को पावर अप करता है और साथ में आपके बैटरी बैंक को भी ये चार्ज करता है।
यहाँ पर आप देख रहे हैं कि बी Baseband यूनिट का जो मेन काम है वो है ऑपरेशन और मेंटेनेंस का और सिग्नल प्रोसेसिंग का। जितने इसमें कार्ड्स लगे होते हैं या आपस में एक दूसरे के साथ सिंक्रोनाइज होते हैं ताकि आपको सर्विसेज प्रोवाइड कर सकें आगे रेडियो रिमोट यूनिट के साथ, क्योंकि इसका काम होता है रेडियो रिमोट यूनिट का कि ये RF सिग्नल को जो है डाटा सिग्नल में कन्वर्ट कर देता है। जैसा कि ये मैंने आपको दिखाया है, यहाँ पे कनेक्टिविटी इसकी रेडियो रिमोट यूनिट की BTS के साथ हुई हुई है और BTS के अंदर हमारे पास ये Baseband यूनिट होता है। इसका मैंने ओवरव्यू भी आपको दिखा दिया है, इसमें आपको वाज़ेह नज़र आ रहा है फाइबर्स कनेक्ट हुई हुई हैं रेडियो रिमोट यूनिट के साथ। और ये जो कार्ड है ये आपका कैपेसिटी कार्ड है। अब ये ओवरव्यू देखें, ये नीचे BTS है, इस कैबिनेट में ही BBU हमारे पास होता है। यहाँ से फाइबर जाकर ऊपर रेडियो रिमोट यूनिट में लगती है और रेडियो रिमोट यूनिट से फिर आप देख रहे हैं राइट साइड पे दो वायर्स निकल रही हैं जो एंटीना में जा रही हैं। तो ये सारी कनेक्टिविटी
इस तरीके से होती है कि BBU is connected with RRU via optical fiber and that optical fiber is connected in SFP module। इसके दो मॉड्यूल्स होते हैं जिसमें जाके फाइबर लगती है। जैसे कि ये मैंने आपको पॉइंट दिखाया साइट विजुअलाइजेशन का RRU with BBU। इसमें एक पॉइंट में आपको फाइबर लगी का SFP module नीचे लगाएंगे कार्ड में और दूसरे एंड पे भी हम SFP module लगाते हैं जिसके दरमियान में हम फाइबर ऑप्टिक्स की कनेक्टिविटी देते हैं ताकि हमारी सारी ये आ, जैसे कि BTS हमारे सामने आ गया है। ये इस BTS में आप देख लें, ये, ये जहाँ मैं एरो, एरो कर रहा हूँ इसमें BBU लगा हुआ है और आप देख रहे हैं कि इसी में से फाइबर ऑप्टिक्स निकल के और जो साथ में एंटीना है इसी के साथ RRU लगा हुआ है। ये देखें, ये मेरे पास एक और साइट विजुअलाइजेशन है जिसमें जितने कार्ड्स लगे हुए हैं और उन कार्ड्स में से जो आपके कैपेसिटी कार्ड।
कोई फाइबर नहीं कनेक्ट है, लेकिन जो आपके दूसरे फाइबर स्विचेस हैं उसमें से आप देख रहे हैं कि फाइबर जो हैं वो RRU के साथ हैं और ये जो डॉटेड लाइंस हैं ये साथ जाके एंटीना में लग रही हैं। तो बहुत से दोस्त अगर वो इस वीडियो पे कुछ एतराज़ करते हैं तो मैं उनको बता दूं कि ये वीडियो फ्रेशर्स के लिए है, तो वेल एक्सपीरियंस लोग अगर कोई जानते हैं इस चीज़ का तो वो comment लाजमी कर सकते हैं और कुछ चीज़ इसमें ऐड करना चाहें तो वो मुझे बता सकते हैं। अब ये देखें RF antenna से जो रेडियो रिमोट यूनिट लगा हुआ है इसके दरमियान में मैंने आपको लास्ट विजुअलाइजेशन में एक केबल दिखाई थी, वो यही केबल होती है जिसको आप जंपर वायर कहते हैं। ये जंपर वायर जाके एंटीना की पोर्ट्स में लगती हैं। जैसे 2G technology है और 2G के लिए 900 फ्रीक्वेंसी बैंड यूज़ हो रहा है, तो वो फ्रीक्वेंसी बैंड जो है अगर 2G को सपोर्ट करता है तो वो जो एंटीना की 900 मेगाहर्ट्ज़ की पोर्ट है वो उसमें कनेक्ट होता है और सेम फ्रीक्वेंसी का जो रेडियो रिमोट यूनिट है वो इसको कनेक्टिविटी देता है। रेडियो रिमोट यूनिट भी 900 मेगाहर्ट्ज़ का होगा, एंटीना की पोर्ट्स भी 900 मेगाहर्ट्ज़ की होंगी, तब जाके आपका 2G का सेक्टर अप होगा।
और आपको कॉल्स की सर्विसेज, मैसेजेस की सर्विसेज मिलेंगी। इसको हम कहते हैं, इस सर्विस को GSM, global system for mobile communication. और दूसरा हमारे पास होता है DCS, जिसको हम कहते हैं डिजिटल कंट्रोल सिस्टम। तो ये दो कैरियर्स हैं, GSM और DCS, जिस पर आपकी सारी जो ट्रैफिक होती है, जो आपका सिग्नल होता है, वो आप तक पहुंचता है, आपके मोबाइल तक, और आपको वो कॉल की और SMS की सर्विसेज देता है। और जैसे कि हमारे पास थ्री जी फोर जी की अगर बात की जाए तो उसमें ज़्यादा फ्रिक्वेंसी की दूसरी फ्रिक्वेंसी पे हम ऑपरेट करते हैं, जैसे कि एटीन हंड्रेड मेगा हर्ट्ज़ हो गया, ट्वेंटी वन हंड्रेड मेगा हर्ट्ज़ हो गया, तो उस पर हम अपने एंटीना को अपने RRU के साथ सेम फ्रिक्वेंसी बैंड के एंटीना और RRU को आपस में सिंक करते हैं। ये देखें, ये जंपर वायर मैंने बहुत क्लोजली आपको दिखाई है। इसमें एक एंड RRU में लगा हुआ है ट्रांस का और दूसरा एंटीना में लगा हुआ है। सेम एक ट्रांस के लिए होता है, एक रिसीव के लिए होता है, और एक पोर्ट ऐसे भी होती है कि वो ट्रांस और रिसीव दोनों कर रही होती है, और ये वो लेकिन डुअल मोड होता है। अब ये यहाँ पे आपके पास एक पावर केबल है, ये RRU को पावर अप करने के लिए हमने लगाई होती हैं। ये होती है DC पावर केबल, इसको कहते हैं। नेगेटिव और पॉजिटिव। पॉजिटिव टर्मिनल ब्लैक से रिप्रेजेंट किया जाता है और नेगेटिव टर्मिनल जो है उसके लिए ब्लू वायर यूज़ की जाती है। ये हमारे पास माइक्रोवेव है। माइक्रोवेव का काम है कि दो एंटीनाज को आपस में वो कनेक्ट करता है और इसका जो वर्किंग प्रिंसिपल है वो लाइन ऑफ साइट है। मींस के दोनों जब माइक्रोवेव एक दूसरे के आमने सामने सेम हाइट पे टावर्स आप आपस में कनेक्ट करते हैं तो इसको लगाते हैं, तो तब ही ये आपको एक कनेक्टिविटी देता है। और ये ज़्यादातर अफेक्ट होता है वेदर कंडीशंस की वजह से, इंटरफेरेंस की वजह से। और इसकी जो फ्रीक्वेंसी होती है वो गीगा हर्ट्ज़ में होती है। और इस पर कोई ट्रांसमी इसका ट्रांसमिशन पाथ बहुत सिंपल है, इंटर एयर इंटरफेस है इसमें। इसमें कोई आपको वायर कनेक्टिविटी की ज़रूरत नहीं पड़ती है। बस ये है कि इसमें एज़ पर लिंक बजट इसकी डिज़ाइनिंग होती है और इसका जो आर एक्स एल लेवल है वो भी इसी तरह सेट होता है। और ये हमारे पास rectifier मॉड्यूल्स और पावर rectifier हैं। और ये इंटरव्यू में अक्सर पूछा जाता है पावर से रिलेटेड क्वेश्चन कि ये कितने वोल्टेज तक ये पावर देता है। तो इसका मैक्सिमम थ्रेशोल्ड 53 या 54 वोल्ट तक होता है और करंट कैपेसिटी इसकी 50 एम्पेयर तक होती है। तो साइट पे जितना लोड होता है आप उस लोड के हिसाब से इसको जो है अकोमोडेट करते हैं। और ज़्यादातर आपकी जो डीसी केबल है, मैंने आपको जैसे पहले बताया, पॉजिटिव हमेशा ब्लैक केबल होगी या रेड केबल होगी और नेगेटिव जो है वो आपकी जो है ब्लू केबल होगी। तो ये बहुत ही सिंपल से क्वेश्चन है जो आपसे पूछ लिए जाते हैं।
ये रिपीट हो गई है ये स्लाइड दोबारा से, लेकिन अब मैं नेक्स्ट आता हूँ सी पी आर आई की तरफ। Optical fibre और C P R I it's the same thing. देख लें ये इसकी रूटिंग इस तरह की जाती है ताकि ये डैमेज ना हो सके। और ये होती है फाइबर ऑप्टिक केबल जो आप SFP मॉड्यूल में लगाते हैं, और SFP मॉड्यूल से ये बी Baseband यूनिट में ये आपके कार्ड्स लगे होते हैं और इसी की कनेक्टिविटी फिर आप आगे करते हैं अपने रेडियो रिमोट यूनिट के साथ। ये देखें इसमें आप चेक कर सकते हैं कि रेडियो इक्विपमेंट कंट्रोलर्स को किस तरीके से कनेक्ट किया गया है। ये देखें SFP मॉड्यूल्स हैं, इसका एक ट्रांस एंड होता है और एक रिसीव एंड होता है और फाइबर इसमें इस तरह लगाते हैं। तो इसका नेक्स्ट होता है हमारे पास Huawei का SMU जो rectifier पे लगा होता है। इसका काम होता है ये जो सिस्टम के वोल्टेज है, टेम्परेचर है, बैटरी का हाई है या लो है, टाइमिंग और इसकी रिले सेटिंग्स कॉन्फ़िगरेशन के मुताबिक करते हैं आप। जैसे कि इसमें होता है कि आ, हमारे पास अलार्म केबल कनेक्ट होती है, पैच हुई होती है और उस पैचिंग में हम प्लस माइनस हम इसका देखा होता है कि प्लस जो है वो नॉर्मली ओपन पर कॉन्फ़िगर होता है और माइनस जो है वो कॉमन पर, और तीसरा जो नॉर्मली क्लोज होता है वो थर्ड हमारे पास इसका टर्मिनल होता है।
अब ये एंटीना है, Microwave antenna, इसकी कनेक्टिविटी आप देख सकते हैं कि Indoor यूनिट से होती है। Indoor यूनिट का काम क्या होता है, IF signals को ट्रांसमिट करता है और इसके अलावा ये पावर सप्लाई देता है Outdoor यूनिट को। Outdoor यूनिट आप इसी डिश को कहते हैं, डिश के पीछे ये ODU जो लगा होता है। और इसका काम होता है कि ये मल्टीप्लेक्सिंग और डी मल्टीप्लेक्सिंग फंक्शन परफॉर्म करता है सिग्नल्स के। और ये GPS antenna जो हम यूजुअली सैटेलाइट के लिए लगाते हैं। और ये GPS antenna, इसकी फ्रिक्वेंसी जो है हमारे पास वो 15.7 मेगाहर्ट्ज़ तक होती है। और ये देखें ये IDU है, इसका फंक्शन मैंने बताया कि सिग्नल को मल्टीप्लेक्स करना, फिर डी मल्टीप्लेक्स करना, और एक स्पेसिफिक मॉड्यूलेशन स्कीम होती है जिसमें लो फ्रिक्वेंसी सिग्नल को हाई फ्रिक्वेंसी सिग्नल में कन्वर्ट करके आप एक साइड से दूसरी साइड पर ट्रांसमिट करते हैं माइक्रोवेव ट्रांसमिशन के लिए, ताकि आपकी दो साइड जो हैं वो।
लाइन ऑफ साइट पर्पज़ से आपस में कनेक्ट हों और ट्रांसमिशन आपकी जो है वो स्मूथली चले। तो जब भी आप देखेंगे कि एक टावर के साथ दूसरा टावर किस तरह कनेक्ट है, तो वो इन्हीं माइक्रोवेव्स की तरह से इसी डिश की वजह से ये कनेक्ट होता है। और आपको कभी कोई भी पूछ सकता है इंटरव्यू में कि भाई ये माइक्रोवेव की कनेक्टिविटी किस तरह होती है, तो आपने सिंपल बताना है कि लाइन ऑफ साइट से होती है। ये मैकेनिकल टिल्ट है, ये जैसे इस पे मैं एरो कर रहा हूँ, देखें ये एंटीना की बैक साइड पे लगी होती है। अगर आपने अपने एंटीना की सिग्नल स्ट्रेंथ को बढ़ाना है और नीचे आबादी ज़्यादा है जिनको सिग्नल्स का प्रॉब्लम आ रहा है, तो आप एंटीना को डाउन टिल्ट करके उसका रेडिएशन पैटर्न चेंज करते हैं। और ये रिमोट इलेक्ट्रिक टिल्ट है, ये देख रहे हैं आप डब्बी सी जो लगी हुई है, तो सेम इसका भी यही काम है।
तो ज़्यादातर जो बैक ऑफिस इंजीनियर होते हैं वो कमांड्स के ज़रिए इसको कंट्रोल कर लेते हैं और कवरेज को जो कंट्रोल करने के लिए कमांड्स लगाते हैं उसके ज़रिए ये एरिया ऑफ रेडिएशन जो है वो सिग्नल्स का ट्रैफिक डिग्रेडेशन की वजह से जो अक्सर हमें चेंज करना पड़ जाता है तो वो यहाँ से चेंज हो सकता है।